हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किसी भी ATM machine में आप बिना किसी ATM कार्ड के सिर्फ अकाउंट नंबर और मोबाइल नंबर के थ्रू किसी भी अकाउंट में आप पैसे डिपॉजिट कर सकते हैं। तो ये सारा कुछ आप कैसे करेंगे प्रैक्टिकली आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो ये वीडियो पूरा अंत तक बिना स्किप किए देखते रहिए। चलिए आज के वीडियो स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों अभी मैं आ गया हूँ ATM machine के पास और यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कार्डलेस डिपॉजिट का ऑप्शन है। यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा, उसके बाद आपको यहाँ पर लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। मैं लैंग्वेज सेलेक्ट करूँगा इंग्लिश। इसके बाद आपको यहाँ पर टेन डिजिट का मोबाइल नंबर इंटर करने बोलेगा। आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर वही इंटर करना है जो आपके अकाउंट में लिंक है, यानी कि जिस अकाउंट में आप पैसे डिपॉजिट करना चाहते हैं वही नंबर इंटर करेंगे। नंबर इंटर करने के बाद आप यहाँ पर चेक कर लेंगे एक बार, यदि आपका नंबर सही है तो आप यहाँ पर प्रेस इफ़ करेक्ट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर अकाउंट टाइप सेलेक्ट करना है, आपका जो भी अकाउंट टाइप है उसको सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर इलेवन डिजिट का अकाउंट नंबर इंटर करना है, जिस अकाउंट में आप मनी डिपॉजिट करना चाहते हैं आपको यहाँ पर इंटर करना है अकाउंट नंबर। तो चलिए हम यहाँ पर अपना अकाउंट नंबर इंटर कर लेते हैं। अकाउंट नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पर एक बार चेक कर लेना है अपना अकाउंट नंबर यदि सही है तो आप यहाँ पर प्रेस इफ़ करेक्ट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है। इसके बाद आपके पास यहाँ पर अकाउंट नंबर चेक करने के लिए ऑप्शन आएगा, यहाँ पर चेक कर लीजिए और यहाँ पर बेनिफिशियरी नेम चेक कर लीजिए कि आपका जो नेम है वो सही है या नहीं यहाँ पर। इसके बाद आपको यस पर क्लिक करना है। जैसे ही यस पर क्लिक करते हैं इसके बाद आपका यहाँ पर जो कैश वाला बॉक्स है वो ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और अब आपको जो अमाउंट डिपॉजिट करना है वो आप यहाँ पर रखेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर स्क्रीन पर दिखेगा इंटर का ऑप्शन। अब आपको इंटर पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं बॉक्स बंद होगा और इसके बाद आपको थोड़ा सा यहाँ पर वेट करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर स्क्रीन पर शो हो जाएगा आपके जो अमाउंट है, जो डिपॉजिट अमाउंट है उसका समरी यहाँ पर शो हो जाएगा। आप जितने भी नोट यहाँ पर इंटर किए रहेंगे वो सारा कुछ यहाँ पर दिख जाएगा। यदि आपको लगता है कि ये सही है तो आप यहाँ पर कंफर्म पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको फिर से यहाँ पर थोड़ा देर वेट करना है क्योंकि आपका जो ट्रांजैक्शन है वो प्रोसेसिंग में है और आपको यहाँ पर वेट करने बोल रहा है। बाकायदा आपको यहाँ पर रिसिप्ट मिलेगा, जो आप अमाउंट इंटर किए हैं, जो आप अमाउंट डिपॉजिट कर रहे हैं उसका रिसिप्ट यहाँ पर से आपको मिलेगा। जस्ट यहाँ से आपको रिसिप्ट जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मिल गया है मुझे।
जैसे ही आपको रिसिप्ट मिलता है इसके बाद आप समझिए कि आपका जो अमाउंट है वो आपके अकाउंट में डिपॉजिट हो चुका है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं थैंक यू का मैसेज भी आ गया है।
दोस्तों इस तरह से यदि आप बैंक में पैसे जमा करते हैं, अकाउंट में पैसे जमा करते हैं तो इसके लिए आपको सर्विस चार्ज भी देना पड़ता है। सर्विस चार्ज मात्र पच्चीस रुपए है। यदि आप एक ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपको पच्चीस रुपए इसके बदले देने होंगे, यानी कि पे करने होंगे, वो अपने आप अकाउंट से कट जाता है। दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके लेटेस्ट वीडियो से अपडेट रहने के लिए नोटिफिकेशन आइकन को जरूर दबाइए। वीडियो पूरा अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर से मिलते हैं किसी नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए Jai Hind, Jai Bharat.